नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, हम बात करेंगे आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की, यानी कि मित्रों दिनांक 13 जून 2022 का दिन कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। सर्वप्रथम मित्रों बात करें पंचांग की, तो 13 जून को सोमवार का वार है, साथ में ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है और मित्रों अनुराधा नक्षत्र है और सूर्य जो है वह वृषभ राशि में विराजमान रहेगा, तो वहीं दूसरी ओर चंद्रमा जो है मित्रों वह वृश्चिक राशि में संचार करेगा। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का अगले 24 घंटों में आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं और क्या खुशखबरियां हैं, समस्त बातों की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो मित्रों हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के बीच में जहां बहुत कुछ खास सावधानियां हम आपको देने वाले हैं, तो वहीं वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिन्हें आजमाने में ना ही आपको कोई धन लगाना है, ना ही कोई पूंजी लगानी है। मित्रों इन उपायों को आजमा कर आप अपने अंधकार रूपी जीवन में एक उजियाला भर सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। तो चलिए मित्रों वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरु जी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों हमारे गुरुजी कहते हैं कि किसी इंसान के कुछ समय के बुरे व्यवहार की वजह से उसको हमेशा के लिए बुरा मत समझो, क्योंकि कभी-कभी हालात बुरे होते हैं, इंसान नहीं। इसलिए मित्रों बुरे हालात भी अच्छे इंसान को बुरा बना देते हैं, क्योंकि हालात कभी भी कहकर नहीं आते हैं मित्रों, और इंसान कब कौन सी परिस्थिति में ढल जाए यह भी बताया नहीं जा सकता। इसलिए किसी इंसान की अच्छाई हजार है तो एक बुराई के पीछे आप उसकी हजार अच्छाइयों को ना भूलें। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। मित्रों गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए अब बात करते हैं आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की। तो मित्रों आपको बता दें कि बिजनेस के कामों में आपको चुनौतियां और रुकावटें महसूस होगी, लेकिन इन चुनौतियों का सामना आपको डट कर करना है और रुकावटें कहां पर आ रही है इस बात का पता लगाना है।
अपनी कार्य क्षमता और प्रतिभा को साबित करने के लिए आपको बहुत अधिक संघर्ष, बहुत अधिक मेहनत व बहुत अधिक परिश्रम करने की आवश्यकता है। राजनीति से जुड़े किसी व्यक्ति से मुलाकात लाभदायक साबित होगी। और आपको बता दें मित्रों कि विद्यार्थियों की पढ़ाई अथवा करियर से संबंधित किसी समस्या का समाधान मिलेगा। तो ध्यान रखिए कि किसी भी काम में बहुत अधिक मेहनत की आपको आवश्यकता है। मित्रों, विद्यार्थी वर्ग जो है वह अपनी मेहनत के अनुरूप ही उचित परिणाम हासिल कर पाएंगे। यदि आपने अपनी मेहनत में थोड़ा सा भी संकोच दिखाया, थोड़ी सी भी कमी दिखाई, तो अवसर आपके हाथ से निकल सकते हैं। लेकिन इस मेहनत के आपको सुखद परिणाम भी मिलेंगे, इसलिए पूरे मनोयोग से अपने कार्यों के प्रति विद्यार्थियों को समर्पित रहना है। मित्रों, अपरिचित लोगों के ऊपर विश्वास करना नुकसानदायक रहेगा। जब तक आप किसी व्यक्ति की पहचान ना कर लें, परख ना कर लें, तब तक आपको विश्वास नहीं करना है। मित्रों, आप भूखे का शिकार हो सकते हैं। यदि आपके सामने कोई भूखा व्यक्ति है, चाहे वह पैसों का क्यों ना हो, तो आप उसके शिकार हो सकते हैं। बच्चों की कोई जिद या अड़ियल रवैया आपकी परेशानी का कारण बन सकता है। तो बच्चों को यदि आप प्रेम से समझाएंगे तो वह आसानी से समझ पाएंगे और आपका कहना भी मानेंगे। और मित्रों, ध्यान रखिएगा कि परिवार में अनुशासन बनाकर रखना आपको अति आवश्यक है, क्योंकि जब परिवार में आप अनुशासन बनाकर रखेंगे तभी बच्चे भी आपको समझ पाएंगे। और व्यवसाय के प्रति किसी प्रकार की भी लापरवाही ना बरतें। आपको बता दें कि यदि आपने थोड़ी सी भी लापरवाही बरती तो इस लापरवाही का खामियाजा आपको भुगतना पड़ सकता है। मित्रों, इस समय ग्रह गोचर पूरी तरह से आपके पक्ष में है। आपको कोई बड़ा ऑर्डर मिलने की संभावना है और इस बड़े ऑर्डर के जरिए ही आप मित्रों बड़ा लाभ प्राप्त कर पाएंगे। आपको बता दें कि सरकारी सेवारत व्यक्तियों को काम के सिलसिले में यात्रा करनी पड़ सकती है और यह यात्रा आपके लिए सुखद परिणाम लेकर आएगी। घर में कुछ गलतफहमी उत्पन्न हो सकती है, तो आपकी थोड़ी सी समझदारी से घर का वातावरण दूषित होने से बच सकता है। और गैस व बदहजमी की वजह से जोड़ों में दर्द जैसी शिकायत महा महसूस होगी, तो सुपाच्य भोजन ही आपको मित्रों ग्रहण करने की सलाह दी जाती है। और मित्रों, इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि आपको बता दें कि आपका स्वाभिमान तथा आत्मविश्वास हर परिस्थिति में मेहनत करने की क्षमता प्रदान करता है। आप में आत्मविश्वास भी है और आपका स्वाभिमान ही है मित्रों जो आपको आपके जीवन में आगे बढ़कर कर ले जाता है।
आपको बता दें कि आपके रुके हुए काम अगर आप थोड़े से प्रयास करेंगे तो बन जाएंगे तथा समाज में भी आपका मान सम्मान बना रहेगा। आपके मान सम्मान में किसी प्रकार की कोई भी कमी नहीं रहेगी। तो व्यर्थ की गतिविधियों में समय व्यतीत करना आपके महत्वपूर्ण कार्य में रुकावट डाल सकता है। इसलिए आपको व्यर्थ की गतिविधियों में अपने समय की बर्बादी नहीं करनी है। शेयर सट्टा जैसे रिस्की कामों में बिल्कुल भी निवेश ना करें, वरना आपको मित्रों भारी नुकसान हो सकता है। और बेहतर होगा कि किसी का मार्गदर्शन अवश्य लें। यदि आप किसी अनुभवी व्यक्ति के सानिध्य में रहकर कार्य करेंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को तो मिलेगा ही, साथ में आपको आगे बढ़ने के लिए बहुत सारे मार्ग और विकल्प भी समझ में आएंगे। और मित्रों, कामकाज के प्रति आपकी लापरवाही मित्रों आपके लिए नुकसानदायी साबित हो सकती है। कोई महत्वपूर्ण ऑर्डर निरस्त होने की आशंका लग रही है तो मित्रों आपको लापरवाही नहीं बरतना है। आपको अपने कार्य क्षेत्र में चारों तरफ पैनी नज़र रखना है। चारों तरफ यदि आप अपनी नज़रें जमा कर रखेंगे तभी आप आपके लिए लाभदायक परिस्थितियों की खोज कर पाएंगे। मित्रों, आपको बता दें कि नौकरी पेशा लोग अधिकारियों से संबंध खराब ना करें, क्योंकि ऐसा करना आपके लिए नुकसानदायक रहेगा। मित्रों, आपको बता दें कि दाम्पत्य जीवन में आपके मधुरता रहेगी, परंतु प्रेम संबंध में किसी प्रकार की कटुता आ सकती है। तो इन संबंधों से अगर आप दूर ही रहें तो आपके लिए बहुत अच्छा है। किसी भी प्रकार की गलत आदत आपके स्वास्थ्य में गिरावट का कारण बनेगी और अपनी जीवन शैली को अनुशासित रखना बहुत जरूरी है। जी हाँ, आपको बता दें कि शुरुआत का जो समय रहेगा वह किसी सुखद समाचार से शुरू होगा और यह समाचार आपके जीवन में तरक्की के नए मार्ग भी खोलेगा और आप ऊर्जा और विश्वास के साथ अपने समय की शुरुआत करते थे। मित्रों, आपको ध्यान रखना है कि अपनी राजनीतिक और सामाजिक संपर्क सूत्रों को और अधिक मजबूत बनाकर रखें, क्योंकि आगे चलकर यही संबंध आपके लिए बहुत लाभदायक साबित होंगे और निकट भविष्य में यह संपर्क आपके लिए कई सारे फायदेमंद भी साबित होंगे। अपनी भावुकता, अपनी उदारता जैसी आदतों में थोड़ा सा परिवर्तन लाना बहुत जरूरी है, क्योंकि मित्रों भावुकता और उदारता यह दोनों चीज़ों में जब तक आप परिवर्तन नहीं लाएंगे, बदलाव नहीं लाएंगे, आपके लिए कुछ भी आसान नहीं रहेगा। कोई बाहरी व्यक्ति आपको बहला फुसला कर अपना मतलब निकाल सकता है, इसलिए बाहरी व्यक्तियों के लोगों के संपर्क में आप बिल्कुल भी ना रहें। मित्रों, यह सब आपके लिए हानिकारक साबित हो सकता है, इसलिए बाहरी व्यक्तियों की बात में बिल्कुल भी ना आकर अपने लिए आपको सचेत रहना होगा।
मौजूदा समय पूरी तरह से अपने कारोबार पर फोकस करने का है और इस समय विस्तार संबंधित उपलब्धियां आपका इंतजार कर रही है। यदि आपने थोड़ी सी मेहनत और कर ली तो मित्रों आप देखेंगे कि किस तरह से आप जीवन में आगे बढ़ रहे हैं। मित्रों आपको बता दें कि यदि इस समय विस्तार संबंधित उपलब्धि आप करें और नौकरी पेशा व्यक्तियों को उनके जीवन में कुछ परेशानी आ सकती है, परंतु समय रहते आप अपना हल भी आसानी से निकाल पाएंगे। तो मित्रों वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। और मित्रों दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को आप सभी मित्रों सब्सक्राइब करके अभी जुड़ जाइएगा। वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा, वह पास में वह घंटी भी आप अवश्य।